सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और पाइए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस सीधे अपने मोबाइल फ़ोन पे। दोस्तों, जियो ने भी UPI ID service को लॉन्च कर दिया है, जिसके द्वारा आप Jio UPI ID बना सकते हैं और किसी को भी ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, अपने मोबाइल cable connection को भी recharge कर सकते हैं, पोस्टपेड बिल पे कर सकते हैं, गैस या फिर इलेक्ट्रिसिटी बिल को भी ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Jio UPI ID बना सकते हैं और बहुत सारे बिल पेमेंट रिचार्जेस ऑनलाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको जियो ऐप को ओपन करना है अपने मोबाइल फ़ोन में और उसके बाद देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा यूपीआई। तो यहाँ देखिए ऊपर में आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा यूपीआई, जिस पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप एक UPI ID बना सकते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको let's get started button पे यहाँ क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपने मोबाइल में लगे हुए सिम में से कोई एक सिम चूज़ करना है जो कि आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है और नीचे प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड बटन पे क्लिक करने के बाद एक मैसेज आपके मोबाइल से भेजा जाएगा वेरीफाई करने के लिए आपके बैंक अकाउंट को। तो ये देखिए यहाँ ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। उसके बाद आपको एम पिन टाइप कर देना है। एम पिन को टाइप करके आप जैसे ही कंफर्म करेंगे तो यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट को चूज़ करना है। जो भी बैंक अकाउंट आप सेलेक्ट करना चाहते हैं जो कि आपके मोबाइल नंबर से लिंक है, उसे आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे मैं एक बैंक अकाउंट को चूज़ कर लेता हूँ और बैंक अकाउंट को चूज़ करने के बाद देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे आपके बैंक अकाउंट डिटेल्स को फेच करेगा। उसके बाद यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट दिख जाएगा। नीचे आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है अगर आप इस बैंक अकाउंट को लिंक करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका UPI ID create हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ आपको क्या करना है, नीचे प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे नीचे आप अपना Jio UPI ID देख सकते हैं और ऊपर सेंड मनी पे क्लिक करके आप किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे आपको UPI ID या फिर मोबाइल नंबर टाइप करना होगा और आप पैसे भेज सकते हैं। स्कैन एंड पे ऑप्शन पे क्लिक करके आप किसी के भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक परमिशन देना होगा कैमरा के लिए। कैमरा एक्सेस देने के बाद आप क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं और पैसे पे कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ नीचे ऑप्शन है bill payments, जहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे रिचार्जेस करने के लिए, बिल पेमेंट करने के लिए, मोबाइल इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करने के लिए। तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा recharge, बिल, मोबाइल। उसके बाद देखिए लैंडलाइन कनेक्शन के लिए भी आप बिल पे कर सकते हैं, डीटीएच।
recharge कर सकते हैं, ब्रॉडबैंड बिल पे कर सकते हैं। तो बहुत सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे रिचार्जेस करने के लिए भी दोस्तों मिल जाता है। यहाँ पे एक ऑप्शन है जिस पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका जो क्यूआर कोड है वो आपको दिख जाएगा। आप इस क्यूआर कोड को किसी को भी शेयर कर सकते हैं शेयर क्यूआर कोड पे क्लिक करके, और वो आपको क्यूआर कोड के जरिए स्कैन करके पैसे पे कर सकते हैं। तो यही वो तरीका है दोस्तों जिसके द्वारा आप एक Jio UPI ID बना सकते हैं और किसी को भी पैसे भेज सकते हैं, मोबाइल recharge कर सकते हैं, bill payments कर सकते हैं और अपने ज़्यादातर काम आप डिजिटली ऑनलाइन कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसे शेयर कीजिए और कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much for watching this video.